नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। तो आज हम बात करेंगे SBI share के बारे में कि कल के दिन इसके क्या इंट्राडे के लेवल्स यहाँ पे बन सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे बाइंग वगैरह इसके अंदर इंट्राडे के अंदर करना है तो कल के दिन क्या हमको इंट्राडे के लेवल्स इसके अंदर देखने को मिल सकते हैं। ध्यान से इस वीडियो को यहाँ पे लास्ट तक जरूर देखिएगा। सो आज के दिन आप देखिए लगभग हमको निफ्टी फिफ्टी जो है वो यहाँ पे पॉजिटिव में थोड़ी सी आती हुई देखने को मिली, बिल्कुल न्यूट्रल के साथ बंद होता हुआ देखने को मिला। लेकिन वहीं निफ्टी बैंक में हमको यहाँ पे अभी भी थोड़ी नेगेटिविटी यहाँ पे देखने को मिली है। सो एसबीआई में भी हमको यहाँ पे लगभग एक परसेंट तक की यहाँ पे जो है वो नेगेटिव यहाँ पे इंपैक्ट जो है वो देखने को मिला है। सो कल के दिन यहाँ पे हमको क्या संभावना है इसकी देखने को मिल सकती है। सो जाने के लिए यहाँ पे वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सो जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं वो कृपया यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, यहाँ पे सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। साथ में बेल आइकन के ऊपर नोटिफिकेशन के ऊपर ऑल कर दीजिए ताकि जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियो जो आप तक आराम से पहुँच सके। सो सबसे पहले यहाँ पे आप देखिए आज के दिन जो मार्केट हमको निफ्टी फिफ्टी पहले आप देखिए हमको यहाँ पे काफ़ी बड़ा गैप डाउन यहाँ पे देखने को मिला, लेकिन उसके बाद एक अच्छी रिकवरी हमको देखने को मिली और लास्ट में आते आते यहाँ पे थोड़ा आप देखिए बिल्कुल न्यूट्रल के साथ यहाँ पे बंद होता हुआ देखने को मिला। लेकिन निफ्टी बैंक में हमको ऐसा नहीं देखने को मिला, यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली। यहाँ पे मार्क जो है निफ्टी बैंक थोड़ा निचले लेवल तक बार बार यहाँ पे दो बार यहाँ पे निचले लेवल तक गया, लेकिन उसके बाद हमको लास्ट में एक अच्छी रिकवरी देखने को मिली। यहाँ पे थोड़ा ग्रीन कैंडल के अंदर ही बंद होता हुआ देखने को मिला, लेकिन जो हमको यहाँ पे गैप एक देखने को मिला था आज के दिन, उसको यहाँ पे अभी तक इसने यहाँ पे फिल हमको नहीं करता हुआ देखने को मिला। सो अगर कल के दिन यहाँ पे मार्केट हमको थोड़ी पॉजिटिव यहाँ पे देखने को मिलती है तब इसके यहाँ पे क्या इंटरडे के लेवल्स हो सकते हैं, यहाँ पे हम इसके बारे में बात करेंगे। सो सबसे पहले हम यहाँ पे पंद्रह मिनट के चार्ट के ऊपर देखते हैं। सो आप देखिए लगभग हमको 351 के आसपास, 350 के आसपास यहाँ पे हमको आज के दिन क्लोजिंग इसकी जो है वो देखने को मिली है। सो अगर कल के दिन मार्केट यहाँ पे पॉजिटिव होता हुआ हमको देखने को मिलता है तब इसके यहाँ पे हमको क्या लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। सो सबसे पहले आप देखिए आज के दिन यहाँ पे पहले पंद्रह मिनट में बहुत बड़ी यहाँ पे ऊपर नीचे शेयर जो है वो गया, लेकिन उसके बाद थोड़ा यहाँ पे आप देखिए फिर से थोड़ा हमको रिकवरी देखने को मिली, लेकिन उसके बाद फिर से हमको लोअर लेवल्स तक आता हुआ यहाँ पे दोबारा देखने को मिला और उसके बाद फिर से हमको एक अच्छा पुल बैक देखने को मिला। सो हो सकता है यहाँ पे जो छोटा सा यहाँ पे जो गैप हमको पंद्रह मिनट के अंदर देखने को मिला, हो सकता है इस लेवल को ही बस इसने फिल किया और यहाँ से हमको डाउन साइड भी देखने को मिल सकता है। सो इस लेवल के आसपास लगभग 352 से लेके यहाँ पे 346 के आसपास यहाँ पे आपको कोई भी पोजीशन वगैरह नहीं बनानी है। अगर इस लेवल के ऊपर 352.50 के ऊपर यहाँ पे हमको जाता हुआ देखने को मिलता है, जो कि आप देखिए पंद्रह मिनट की कैंडल के ऊपर दो बार इसने इस लेवल को यहाँ पे टच किया और पिछले दिन की यहाँ पे क्लोजिंग भी हमको यहाँ पे इसी लेवल के आसपास यहाँ पे जो है वो देखने को मिली। सो 352 सॉरी 352.50 के ऊपर अगर यहाँ पे थोड़ा टाइम सस्टेन कर जाता है तब आप यहाँ पे इसके अंदर बाय की पोजीशन वगैरह बना सकते हैं। अगर इस लेवल के ऊपर आधा एक घंटा सस्टेन करता है तभी आपको यहाँ पे पोजीशन वगैरह यहाँ पे बनानी है। तो अगर हो सकता है यहाँ पे इस लेवल को दोबारा टच करने के बाद फिर से यहाँ पे हमको डाउन साइड भी देखने को मिल सकता है, तब आपको यहाँ पे पोजीशन वगैरह अपनी यहाँ पे नहीं बनानी है। सो इस लेवल से बाइंग अगर करेंगे तो इसका आपका जो अगला टारगेट होगा फर्स्ट वो लगभग 357 के आसपास यहाँ पे हमको टारगेट फर्स्ट आपका देखने को मिल सकता है। आप देखिए ये अच्छा खासा यहाँ पे इसका रेजिस्टेंस एक बना हुआ है, इस लेवल के आसपास यहाँ पे हमको जरूर आता हुआ देखने को मिल सकता है अगर 352 के लेवल के ऊपर हमको यहाँ पे ये जाता हुआ देखने को मिलता है।
तो उसके बाद अगर फर्स्ट टारगेट आपका यहाँ पे 357 का है, उसके बाद आप देखिए उसके बाद अगला जो है ये इस लेवल से हमको यहाँ पे अच्छी खासी यहाँ पे गिरावट जो है वो थोड़ी सी देखने को मिली थी एसबीआई के अंदर। सो अगला जो इसका डबल दूसरा टारगेट होगा वो लगभग 361 के आसपास का इसका यहाँ पे दूसरा टारगेट यहाँ पे बन सकता है। सो आप यहाँ चाहें तो इस लेवल के आसपास भी इसमें बुक वगैरह कर सकते हैं और अगर यहाँ पे आप दूसरे टारगेट के लिए जाएँ तो अपना जो स्टॉप लॉस है वो यहाँ पे ट्रेल कर सकते हैं लगभग three fifty five, three thirty, three fifty five के आसपास यहाँ पे अपना दोबारा स्टॉप लॉस रख सकते हैं, ताकि जो आपको यहाँ पे थोड़ा बहुत प्रॉफिट हुआ वो आपका प्रॉफिट जो है वो नेगेटिव में ना जाए। और आप फिर बिल्कुल अगर यहाँ पे ज़्यादा आपको प्रॉफिट ना भी हो तब भी आप यहाँ पे प्रॉफिट के यहाँ पे ग्रीन के अंदर यहाँ पे बंद हो। उसके बाद अगर देखिए मार्केट हमको दिन कल के दिन यहाँ पे नेगेटिव अगर देखने को मिलता है तो आप देखिए निफ्टी बैंक पहले से ही हमको नेगेटिव आज के दिन भी देखने को मिला है। तो उसके बाद आपको इस लेवल के आसपास बिल्कुल यहाँ पे ट्रेड वगैरह नहीं लेना है। उसके बाद आप देखिए पहले पंद्रह मिनट की कैंडल के बाद उसके अगले पंद्रह मिनट में इस लेवल के आसपास लगभग three forty four point fifty के आसपास इसने एक छोटा सा यहाँ पे सपोर्ट लिया था। आप यहाँ पे देख सकते हैं जूम करके। सो इस लेवल के आसपास इसने सपोर्ट लिया था। उसके बाद एक अच्छा पुल बैक हमको देखने को मिला, लेकिन दोबारा निचले लेवल तक आया और इसी लेवल को यहाँ पे दोबारा इसने टच करने के बाद फिर से यहाँ पे एक अच्छा खासा हमको ऊपर की ओर जाता हुआ देखने को मिला। सो ये इसका यहाँ पे कहूँगा छोटा सा यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पे बना हुआ है। अगर इस सपोर्ट के नीचे अगर फिर से हमको यहाँ पे थोड़ा टाइम देखने को मिलता है, पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा इस लेवल के नीचे अगर यहाँ पे ये जाता है, क्योंकि यहाँ पे देखिए इस लेवल के आसपास हमको यहाँ पे ओपनिंग जो है वो देखने को मिल सकती है। अगर यहाँ पे बिल्कुल गैप अप गैप डाउन यहाँ ना ओपनिंग देखने को मिले, उसके बाद इस लेवल निचले लेवल तक हमको काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। और उसके बाद इस लेवल को तोड़ने के बाद तब आप यहाँ पे अपनी सेल की पोजीशन वगैरह यहाँ पे बना सकते हैं, क्योंकि इस लेवल इस जोन के अंदर अंदर जब भी यहाँ पे रहेगा तो आप देखिए कभी ऊपर गया आज के दिन भी फिर से नीचे गया, फिर से यहाँ पे हमको ऊपर जाता हुआ देखने को मिला। सो आप यहाँ पे ऊपर नीचे ही यहाँ पे चलते रहेंगे। सो इस लेवल के नीचे अगर आप जाएगा तभी आपको यहाँ पे जो अपनी कॉल यहाँ पे जो अपनी पोजीशन है वो यहाँ पे शॉर्ट करनी है। उसके बाद यहाँ पे आप देखिए आपका जो अगला टारगेट होगा वो लगभग three thirty nine point fifty के आसपास का यहाँ पे आपका अगला यहाँ पे मैं कहूँगा अच्छा खासा एक सपोर्ट यहाँ पे बन सकता है। सो इस अच्छा खासा यहाँ पे ये सपोर्ट है, इस लेवल के आसपास यहाँ पे हमको दोबारा आता हुआ यहाँ पे देखने को मिल सकता है। सो अभी यहाँ पे मैं कहूँगा क्योंकि मार्केट थोड़ी सी यहाँ पे पॉजिटिव के अंदर यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी जो है वो बंद होता हुआ हमको देखने को मिला, क्योंकि अच्छी खासी रिकवरी निचले लेवल से आई है। तो यहाँ से हो सकता है कि कल के दिन भी हमको थोड़ा पॉजिटिव ही देखने को मिले। सो यहाँ पे मैं शॉर्ट के बहुत बड़े टारगेट यहाँ पे नहीं दूंगा, क्योंकि 351 से लेके लगभग आप देखिए 10 पॉइंट का यहाँ पे हमको यहाँ पे डाउन साइड की ओर यहाँ पे मैं कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा लेवल जो है वो देखने को मिल सकता है। इससे ज़्यादा यहाँ पे हम उम्मीद यहाँ पे अभी नहीं कर रहे हैं। सो इस लेवल तक आप यहाँ पे अपना प्रॉफिट जो है वो यहाँ पे बुक कर सकते हैं। सो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और जो लोग शेयर मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट यहाँ पे करना चाहते हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में Demat ACCOUNT का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाकर अपना फ्री में Demat ACCOUNT खुलवा सकते हैं और आज इन्वेस्टिंग यहाँ पे शुरू कर सकते हैं। जो लोग यहाँ पे डेली इंट्राडे कॉल्स में अच्छे खासे पैसे कमाना चाहते हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाकर आप मेरे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे मैं डेली इंट्राडे कॉल्स प्रोवाइड करता हूँ, जिससे कि आप अच्छा खासा मुनाफा जो है वो डेली कमा सकते हैं। सो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।